निकाय चुनाव की घोषणा के बाद प्रयागराज में प्रशासनिक स्तर पर इसकी तैयारियां जोरों शोरों से शुरू हो चुकी हैं, जिसको लेकर सुबह से ही सभी अधिकारियों की मीटिंग प्रयागराज के जिलाधिकारी ले रहे हैं। इस विषय में जानकारी देते हुए प्रयागराज के जिलाधिकारी ने जानकारी दी कि चुनाव की घोषणा के बाद आचार संहिता लग चुकी है। इसी के साथ उन्होंने ये भी बताया कि आचार संहिता के अनुपालन के लिए सभी विभागों के अधिकारियों के साथ मीटिंग भी शुरू कर दी गई है। आइए आपको सुनाते हैं कि आखिरकार क्या कुछ कहा है जिलाधिकारी ने।
नगर निकाय निर्वाचन के शेड्यूल जारी होने के साथ में आचार संहिता लागू हो गई है। आज नगर निकाय निर्वाचन के लिए हमारी तरफ से सार्वजनिक सूचना जारी होनी है और हमारे यहाँ पर कुल आठ नगर पंचायतों में और एक नगर निगम में निर्वाचन होना है और इसमें टोटल जो हमारे बूथ हैं वो तेरह सौ ग्यारह बूथ है, जिनमें से ग्यारह सौ चौरासी नगर निगम में और कुल एक सौ सत्ताईस बूथ हम लोगों के नगर पंचायतों में। टोटल हमारे मतदाता नगर निगम में पंद्रह लाख छिहत्तर हज़ार सात सौ अठारह है और नगर पंचायतों में एक लाख पैंतालीस हज़ार नौ सौ चौंतीस और इस प्रकार कुल सत्रह लाख बाईस हज़ार छः सौ सैंतालीस हमारे मतदाता हैं। और हमने जितने हमारे बूथ है टोटल संख्या तेरह सौ ग्यारह में वहाँ हर तरह की सुविधा मतदाताओं के लिए कर रखी है। कुल बूथ में से एक सौ इकसठ बूथ संवेदनशील हैं, एक सौ अट्ठावन बूथ अति संवेदनशील हैं और सड़सठ बूथ हमारे अति संवेदनशील प्लस बूथ है। हम लोगों ने आचार संहिता के अनुपालन के लिए हर नगर पंचायत में नगर पंचायत और वहाँ के एस डी एम की टीम को लगा दिया है, जो वहाँ पर पोस्टर, बैनर और वॉल राइटिंग या जितने भी इस तरीके के कार्य वो उनको अंजाम दे रहे हैं। और नगर निगम क्षेत्र में हमने जितने हमारे एस डी एम साहिबान, ए सी एम साहिबान, नगर निगम की पूरी टीम को लगा रखा है कि वो पूरे तरीके से आचार संहिता का अनुपालन सुनिश्चित करा रहे हैं। हम लोगों ने व्यय अनुवीक्षण के लिए जितनी भी टीम बननी है, चाहे उड़न दस्ता है, चाहे स्टेटिक टीम्स है, वो सारों का गठन कर दिया है। और हम अब आबकारी से शस्त्र संबंधी और प्रिवेंटिव एक्शन जिसमें सात सोलह है, इन सारी चीज़ों की सूचना भी मंगा रहे हैं। और इसके अलावा कल से नामांकन शुरू होना है। हमने हमारे नगर निगम के लिए कलेक्ट्रेट और तहसील सदर में नामांकन कक्ष निर्धारित किए, जिनकी मैं और हमारी पूरी टीम विजिट भी करेगी, ताकि जो भी नामांकन के लिए आते हैं उन्हें पूरे किसी असुविधा के नामांकन किया जा सके। उनका पूरी नामांकन प्रक्रिया की हम लोग वीडियोग्राफी भी कराएंगे। तो हम लोग जो नगर निकाय निर्वाचन है, इनकी जितनी भी तैयारियां हम लोग उन तैयारियों को अंजाम दे रहे हैं।